2011 में भारत को वर्ल्ड कप जिताने वाले कोच गैरी करस्टन आईपेल में वाक्षी करने के लिए तैयार है साउथ आफ्रिका के पूरो क्रिकेटर करस्टन को आईपेल में एहंदबाद फ्रेंचाइजी का हेड कोच बनाया जा सकता है जब कि पूरो भारत के तैज गिनबाद आशिश नहरा भी एहंदबाद फ्रेंचाइजे के सपोर्ट स्टाफ में शामिल हो सकते है भारत ने करस्टन के हेड कोच रहते ही 2011 में 28 साल बाद वर्ल कप जीता था उस समय नहरा भी उस वर्ल कप विनिंग टीम के खिलाडी थे एक प्रुकेट वेबसाइट की रिपोर्ट के अनुसार भारत भी टीम के पूरो मुख्य कोच कोस्टन एहंदबाद टीम के सपोर्ट स्टाफ का हिस्सा बनने की रेस में शामिल है और ऐसा माना जा रहा है कि भारत के पूरो तेज गेनवाज नहरा भी उनके साथ हो सकते है ये दोनों साथ में आर्ट से भी फ्रेंचाइजी के कोचिंग स्टाफ का भी हिस्सार रह चुके है रिपोर्ट में आगे कहा गया है कि इंग्लेंड के पूर्व फिलाडी पिक्रम तोलन की भी एहंदबाद की कोचिंग स्टाफ में शामिल हो सकते है इससे दिले ऐसी खबरे आई थी कि सीवी सी की मालिकाना हक रखने वाली एहंदबाद फ्रेंचाइजी खारती कोचिंग के साथ भी बातचीत कर रही है रवी शात्रीत भारत दरुप और आरश्री धर्शामिल है यो कुछ दिनों पहले तक भारत के कोचिंग स्टाफ का हिस्साथ है